मक्का मदीना पूरे विश्व के मुसल्मानों के लिए एक पवित्र तीर्थ स्थान है यहां मक्का स्थित पवित्र काबा की परिकर्मा करके हर मुसल्मान खुद को धन्य समझता है लेकिन प्रशनियां उठता है कि मक्का मदीना में गैर मुसल्मानों का प्रवेश निशेद क्यों है मक्का मदीना के बारे में तो आपने सुना ही होगा लेकिन क्या आप जानते हैं किसी भी हिंदू को मक्का में प्रवेश करने की इजाज़त नहीं है परंतु ऐसा क्यूं है उसका कारण आज हम आपको वीडियो के माध्यम से बताएंगे नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका सरल हिस्ट्री चैनल के एक और नई वीडियो में उमेद आपको हमारे हर वीडियो की तरह ये वीडियो भी पसंद आएगा वीडियो पसंद आएगे तो इसको लाइक और शेयर जरूर करना और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो फटा फ़र से चैनल को सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन बैल को भी जरूर चालो कर ले कुछ लोगों का मानना यह है कि मक्का मदीना पहले एक हिंदू धर्मसल था जिसे बाद में मुस्लिम तीर्चसल के रूप में बदल दिया गया लेकिन क्या यह सच है चलिए जानते हैं विस्तार से मक्का जाने वाले मार के तरफ रुख करने वाले लोगों को वहाँ पर जगे जगे पर निर्देश लिखे दिखाई देते हैं कि यहां मुसल्मानों के सिवा किसी गैर धर्म का आदमी प्रवेश नहीं कर सकता इन सुचना पटों पर लिखा होता है यहां काफिरों का प्रवेश वर्जित है लेकिन अब काफिरों के स्थान पर गैर मुसल्मान शब्द लिखा गया है वास्ता में काफिर शब्द का उप्योग नास्तिक के लिए किया जाता है परसिति इतिहासकार स्वर्गिय पियन ओक अपनी पुस्तक वैदिक विश्व राष्च का इतिहास में लिखते है जिस स्थीर्थ को मुसल्मान मक्का कहते हैं वो पहले मकेश्वर महादेव का मंदिर था वहां काले रंग का एक विशाल शिवलिंग था जो खंडे तवस्ता में आज भी वही मजूद है हाज यातरी आज भी उसी काले पत्थर को भक्ती के साथ चूमते हैं वेंकेटेश पंडित के अनुसार अभी यह स्थान मक्का में स्थित है भारतिय संस्कृती में पवित्र गंगा का स्पस्च उलेक जहां शिव के साथ गंगा और चंदर्मा की कलपना की जाती है कावा के पास एक पवित्र जहरना पाया जाता है और इसलाम की स्थापना से पहले भी इस पानी को पवित्र माना जाता रहा है जिसे इसलाम में आबे जम जम कहा जाता है मक्का मदीना में कोई भी गैर मुसलिम प्रवेश नहीं कर सकता है क्योंकि यहां प्रवेश करने के लिए एक बुनियादी शर्त है और वो यह है कि जो शक्स पूरे मन से अल्ला का सच्चा रसूल सविकार करेगा और इसलाम दर्म में विश्वास रखता हो वहीं यहां जा सकता है यानि यहां जाने के लिए इसलाम दर्म सविकार करना पड़ेगा और असली बात तो यह है कि जिस पत्तर को चूमने के लिए मुसल्मान मक्का जाते है इतिहास में यही प्रमान होता है कि यह हाकिकत में शिवलिंग है जिसके कारण किसी भी गैर मुसलिम को जाना मना है हमारी इस वीडियो का उदेशिय किसी भी व्यक्ति की भावनाओं या किसी भी धर्म को ठेश पोचाना बिल्कुल भी नहीं है वीडियो में कोई तुरूटी हो सकते हैं क्योंकि वीडियो में दी गई जानकारी इंटरनेट पर उपलब दूस्तरोतों के अधार पर है। तुरूटी के लिए आप हमें कोमेंट में जरूर बताएं ताकि हम उस कोमेंट को पिन कर सकें। दोस्तों इत्यास के बारे में और अधिक जानने के लिए आप हमारी वेबसाइट www.saralhistory.com पर जरूर विजिट करें धन्यवाद